ना सदा सिन्नो सदा सित्त दा नीम ना सित्र जोनो व्यो मा परोयत किमा वरेवह कुह कस्य शरमन्नम भा किमा सित गहनम गवेरं त्रिष्की से पहले सत नहीं था असत भी नहीं अंतरिक्ष भी नहीं आकाश भी नहीं था चिपा था क्या कहा किसने ढखा था उस पल तो अगम अतल जल भी कहा था स्रिष्टी का कौन है करता करता है वाह करता उन्से आकाश में रहता सलाह ज्यक्ष बना रहता वही सच मुझ में जानता या नहीं भी जानता है किसी को नहीं पता नहीं पता नहीं है पता नहीं है पता था पता नहीं है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि जानतों जाये शांतों जाये चिए आपक जाई या तर भी बैट जाएए उधर भी बैट जाईए पंढडित रहो हाने वाले हैं हां बैट यहिए अ अ मंधितेरू तरह बाद कि छίν को को करी ना मोसित कर फाद कर द इस नई बंडिस नेरू इन्यावाद बहनों भायों और साथियों आप लोग जो ये भारत माता की जय के नारे लगा रहे हैं ये अच्छी बात है पर आप ये भी जानते हैं कि इन नारों का मतलब क्या है कौन है भारत माता किसकी जीत चाहते हैं आप सब बताएए मैं भी जानना चाहता हूँ अच्छा तुम बताओ कौन है भारत माता बोलो बोलो अच्छा तुम बताओ कौन है भारत माता आप लोगों को कम से कम इतना तो जानना ही चाहिए किस की जये क्या है भारत माता कभी देखा है आपने पंडी जी भारत माता मतलब ये धर्ती हमारी माता है सिर्फ ये धर्ती या इस गाउं की धर्ती या इस सूबे इस इलाके की धर्ती या सारा हिंदुस्तान सारे हिंदुस्तान की धर्ती सिर्फ धर्ती और कुछ नहीं हिंदुस्तान की ये इतनी नदियां पहाड ये सब नहीं सभी हैं पंडी जी ये नदियां ये पहाड जंगल और हमारे ये खेत जो हमें अनाज देते हैं इसके अलावा? इसके अलावा? इसके अलावा क्या? इसके अलावा भी कुछ ऐसा है जो इन सबसे अहन है वो क्या? आप बताईए पड़ी जी भारत माता तु ये सब है ही नदिया पहार, खेत, पेर, घने जंगल, समंदर, आस्मान पर मेरे या तुम्हारे बिना ये सब बेमतलब है सबसे अहम है भारत की सरजमीन पर फैली आवाम भारत के लोग दरसल अपने करोड़ों बेटे बेटियों से ही भारत मा की पहचान इसलिए उसकी जीत होगी आप सभी की जीत से यानि कि देखा जाए तो आप सभी अपने आप में भारत माता हैं भारत माता की जए भारत माता की जए 1930 के आस पास जब भी जेल से बाहर रहा खासतोर से सन 36-37 के चुनावी दोरों के वक्त मैं भारत के तमाम सूबों के गाउं और शहर घुमा ये यात्रा खुद मेरे लिए एक खूज थी ऐसा लगता था हिंदुस्तान के लोग हिंदुस्तान की धर्ती अपने पूरे पहलाओ के साथ मेरे सामने है हिंदुस्तान के बदलते रंग रूप मुझ पर च्छाने से लगे इसका विस्तार या अलग-अलग रंग तो पकर में आ जाते पर इन सबसे अच्छूती इसकी आत्मा को समझना मुश्किल था हाला कि अपने अत्राफ उसे महसूस जरूर कर रहा था जितना ही भारत को देखा उतना ही ये एहसास बढ़ा कि मेरे या किसी के लिए भी उस कल्पना को बूझना जो ये भूमी अपने में छिपाए है बहुत कथिन है कभी तो भारत मुझे एक ऐसे शिला लेक सा लगता जिस पर मुख्तलिफ ख्वाब और ख्याल की तहें एक पर एक जमी हुई हो फिर भी किसी बाद की लिखी तह ने पहले से लिखी भारत को न तो मुकंबिल तोर से मिटाया नहीं छिपाया चाहे इनका गुमान भी न हो फिर भी दिमाग के चेतन अचेतन हिस्सों में मौझूद सब रहता है और इन ही सब ने मिलकर भारत के पेचीदा और भेद भरे वजूद को शकल दी है हिंदुस्तान एक नक्षे और जोग्राफिय को छोड़ कर क्या है माजी में क्या पहचान थी इसकी उस समय क्या था जिसने इसे इतनी शक्ती दी क्यों ये शक्ती खोसी गई क्या अब भी कुछ बाकी है आज भी वो रह गया है जिसे हम जानदार और एहम कह सकें सिवा इसके की बड़ी तादाद में यहां लोग बसे हैं तारीख में उन पुरानी और स्थिर तहजीबों के जवाल या अचानक खात्मे की कई मिसाले हैं जिनकी जगह फिर नई और जानदार तहजीबों ने ली क्या वो एक मारमिक शक्ती है एक अंदरूनी कुवत जो किसी तहजीब या कौम को जिन्दा रखती है जिसके बिना हर कोशिश बेकार सी लगती है जैसे एक बुढ़ा जवान होने का स्वांग भर रहा हो सिंदू घाटी सब्यता भी अपने आप में एक भारतिय सब्यता थी जो मौझूदा हिंदूस्तानी तहजीब का आधार बनी कितनी हैरत की बात है कि कोई भी तहजीब इस तरह पांच-छे हजार साल तक काइम रहे वो भी किसी गतिहीन अर्थ में नहीं क्योंकि भारत में विकास और बदलाव शुरू से आते रहे इरान, मिस्र, युनान, चीन, अरब, मध्य एशिया और भू-मध्य सागर के लोगों से भारत का संपर्क रहा भारत की सब्यता का बहाव इनसे प्रभावित हुआ, उसने इन्हें प्रभावित भी किया मगर उसकी अपनी तहजीब की अलग ही पहचान रही क्या है इस पहचान का राज कहां से आई हम में इतनी सकत ना सदा सिन्नो सदा सित्दा नीम ना सित्र जो नो व्यो मा परोयत किमावरी वह कुह कत्य शरमन नंभा किमादेद गहनम गवेरं नमृत्य रादेद अमृतं नतरही न राद्या अनादेद प्रकेता स्रिश्टी से पहले सत नहीं था असत भी नहीं, अंतरिक्ष भी नहीं, आकाश भी नहीं था चिपा था क्या, कहां किसने ठका था उस पल तो अगम अतल जल भी कहा था नहीं थी मृत्यू थी अमरता भी नहीं नहीं था दिन, रात भी नहीं हवा भी नहीं, सास थी स्वयवेव फिर भी नहीं था कोई कुछ भी, परमतत्व से अलग या परे भी परमन में पीच पहला जो उगा काम बन कर वह जगा, कभीयों यानियों ने जाना असत और सत का निकट संबंद पहचाना पहले संबद के किरन धाग तिर छे परमतत्व उस पल उपर या नीचे वह था पटा हुआ, पुरुष और स्त्री बना हुआ उपर दाता वही मोकता पीचे वसुदा स्वदा हो क्या स्रिष्टी ये बनी के से? किस से? आई है कहां से? कोई क्या जानता है? बता सकता है देवताओं को नहीं व्यार वे आए सुजन के बार स्रिष्टी को रचा है जिसने उसको जाना किसने स्रिष्टी का काम है करता करता है वह अकरता उजे आगाश में रहता सदा अत्रक्ष बना रहता वही सच मुझ में जानता या नहीं भी जानता है किसी को नहीं पता नहीं पता नहीं है पता मैं हिमाले में बहुत घुमा जो हमारे पुरान और दंकताओं से जुड़ा हुआ है जिसने हमारे साहित्य हमारे विचार पर इतना गहरा असर डाला है बिशाल परवतों से मैदानों में बहने वाली नदियों ने भी मुझे लुभाया और हमारी तारीख के अंगिनत युगों की याद ताजा कराई सिंधू जिससे हमारे देश का नाम हिंदुस्तान पढ़ा और जिसे पार कर हजारों बरसों से जातियां, फिरके, काफिले और फौजें यहां आती रही भ्रम पुत्र जो तारीख की मूल धारा से कटा हुआ रहकर भी किस्से कहानियों में हमेशा जिन्दा रहा है यह उत्तर पूरब के पहारों में गहरी दरारें बनाता हुआ, दंद बनाता हुआ भारत में दाखिल होता है और फिर शांती से पहारियों जंगल भरे मैदानों में बहता है यमुना जिसके साथ रास, नित्य और खेल की लीलाएं जुड़ी हुई है यमुना जिसके साथ बनाता है और गंगा, भारत की अपनी नवी जिसने अपनी खूबसूरत भारा में हिंदुस्तान का दिल मोह लिया है जो आदिकार से न जाने कितने करोनों लोगों को अपने तट की और खीचती रही है तरसल गंगा की कहानी स्रोच से साधर संगम तक हिंदुस्तान की सभ्यता और संस्कृती की कहानी है आदिकार से वर्तमान तक उन समराज्यों के उत्थान और पतन की विशाल शहर बसने और उजड़ने की इंसान के साहसे कारनामों और उस दिमागी खोज की जिसने भारत के विदवानों को उकसाया एश औ इशरत, त्याग और सन्यास, उतार और चरहाओ, विकास और विनाश की, जिन्दगी और मौत की कहानी टार लिए और मौत की कैसे सबसाद पाहद की भी औरिल श्यास, छुते रचलाल याड़ा, टर सन्यास, किर सेरी धास, जिन्दगी और मौत की ओिन्त।, उतार पहला हम।ड़ा।, आजय।, यद।, विकासे स SJ. इन तमाम यात्राओं ने पढ़ी हुई तारीख को उजागर करके बीते हुए कल को समझने में मेरी मदद की अब तक जो महस दिमागी जानकारी थी उसमें एहसास का पहलू पनपा और जहन में बन रही हिंदुस्तान की तस्वीर में असलियत के रंग खुलने लगे पहत्ते रंग इस बनी जाग थागुँ जरीक के असलिगा व खबता भाल से विर्मव जाग्पा प्षिसे के आग। झाल झाल सवी mixing Maybach के अन्वेश के रंग पनने खबता भी तुलने थी उसमें। झाल, जाल, जाल, गाल्प्सकृ कि जीर प्रेन नान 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 नीरा उजान नेरा कार नीरा उजान नेरा कार नीरा उजान नेरा कार वेश्ष्वकादू आला नान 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 वेश्वकादू आला नान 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 आशारण आशारण न करत हूं ना मुनी दजागल समसार आजारन शार लक्रत हूँ नाओने दजा गलसों सार निराँ जान निराकार निराँ जान निराकार निराँ जान निराकार तुमाही नादा दया दाओने तुमाही नादा दया दाओने जान की आसे बुरना कामा आँ ता काला आवा ता कामा कादो बाँ दान दुका बाँ जान मन राँ जान जगा आधार कादो बाँ जान दुका बाँ जान मन राँ जान जगा आधार निराँ जान निराकार निराँ जान निराकार निराकार अज़िए झाल कर 입क भूम इनक मत विन कान ओं कि एमने इसे कि नम इनक मत बड़ का सुनक कि अराइन एम इनक सब्सक्राइ ठूम एमर्ण 2 इड प्रिडारा इड सकतेटे हैं कि सो lacking कि उयुकर तभ से ते हुड़ ul यह ज इडाय है कि ते हैं अपने पुर्खों की धर्ती पर जीते जागते इनसान दिखने लगे जो रोते हंसते प्यार करते तकलीफ जेलते थे और उनमें ऐसे भी थे जो ग्यानी और समझदार थे जिनके दिमागों ने वो धाँचा तयार किया जिसने भारत की तहजीब को ठोस आधार दिया जो हजारों बरस काइम रहा बनारस के नजदीक सारनाथ में कौतम बुध को अपना पहला उपदेश देते हुए मानों अपने सामने देख रहा हूँ और उनके शब्द जैसे धाई हजार साल की दूरी से गूंच कर मुझ तक पहुँच रहे हैं धिक्वो जन्व दुख है मरण दुख है जरा दुख है रोग दुख है दुख देती या पुरिय की संगत दुख मनुच का आरे सत्य है दुख की जड़ है इच्छा त्रिश्णा सुख की चाहत त्रिश्णा त्रिश्णा स्वर्ग कामना त्रिश्णा त्रिश्णा मरकर भी बाकी है त्रिश्णा त्रिश्णा ही पापों की माता त्रिश्णा मानव आरे सत्य है कामत्रिप्ति भी मोक्ष नहीं है दे सुखाना मोक्ष नहीं है त्रिश्णा छोड़ो त्रिश्णा तोड़ो मोक्ष प्राप्ति की राह यही है, यही सत्य, निर्वान यही है अशोक स्तंभ पर खुदे शिला लेक, जो अपनी शांदार जबान में मुझे एक ऐसे इनसान का हाल बताते हैं जो समराथ होते हुए भी किसी भी दूसरे शासक या राजा से महान था यह आदेश हमेशा तिश्या नक्षत्र में पढ़ना और सुनना चाहिए साल में तीन बार कोई चाहे तो दूसरे मौकों पर भी इसे सुन सकता है यह आदेश है देवन प्रिय राजा प्रिय दर्शी का नगरवासी कई अफसरों पर जैसे हारी बिमारी बच्चों का जन्व या विभा यात्रा आदी अरम पर कई शुब समारों का आयोजन करते हैं ऐसे अफसरों पर महिलाएं खास तोर से आयोजन करती हैं जो सारे निरर्थक और तुछ हैं दूसरी और धम्मा से जुड़े सभी अनुष्ठान अच्छा परिणाम देते हैं उसके अंतरगत आते हैं नौकर या दास के प्रती शिष्ठ वैवार बढ़ों के प्रती शरधा दूसरे जीवों से वैवार करते समय स्विम्पन नियंतरन श्रमनों और ब्रहमनों के प्रती उदारता ये और इसी प्रकार के दूसरे गुण ही धम्मा के अनुश्थान है धम्मा के बारे में राज जाग्या देवन प्रिया राजा प्रिया दर्शी के कहने पर खुदवाई गई है राजा प्रियदर्शी का आदेश है हर अपसर पर नगरवासी को व्यक्ति को दूसरे संपरदायों का आदर करना चाहिए ऐसा करके वो अपने संपरदाय का प्रभाव बढ़ाएगा यदि कोई व्यक्ति इसके विफ्रीद करेगा तो वो दूसरे संपरदायों को नुक्सान पहुंचाएगा और अपने संपरदाय का असर भी कम करेगा इसलिए सामन जस्य की प्रशंसा की जाती है ताकि लोग एक दूसरे के सिधानतों को बहतर समझ पाएं पतेहपूर सीकरी में अकबर बिना ताज और तख्त की परवा किये धर्म विद्वानों से बहस मुबाहिसे में जुटा है नई मालुमात की जुस्तजू में बेसबर मसले ऐहायात के बंधन से निजात पाने की राह खोज रहा है हमें एहसास है के मुख्तलिफ मजभों के रोहानी रास्ते जुदा है रस्म रिवाच अलग है हिंदू, मुसल्मान, पार्सी, यहूदी और इसाई सब के मुख्तलिफ तालीमे हैं लेकिन हर एक मजभ पर एमान रखने वाला सोचता यह है कि उसके मजभ की रवायते औरों से बहतर है इस ख्याल से वो दूसरों को भी अपने अकीदे पर लाना चाहता है अगर कोई इंकार कर दे तो उसे हिकारत से देखा जाता है और वो दुश्मन करार दिया जाता है इनी सब वज़ों से हमारे दिल में तरह तरह के शकोशुबा उभरने लगे है इसलिए हम चाहते है कि मुकर्र दिनों पर तमाम फिर्कों और मजभों की दीने किताबे यहां लाए जाएं और अलग-अलग मजभ के आलिमों में बहस मुभाइसे हो ताके हम उन्हें सुन सके बिजारे हैं गाटा है जो गाटा है जो कारितां में जो भाव निवारे दिन चल गया यह दरियां प्यारे ना निहारे गटा निहारे गटा निहारे गटा निहारे गटा ए दूबारतां में हिंदुस्तान एक बहुरंगी देश है यह तो सब जानते हैं एक जाहिर सी बात है जो हर एक देख सकता है फर्क उपरी ठाट बात और रहन सहन में भी दिखाई देते हैं आदत और सोचने के ढंग में भी मजभ बदलने से भी तबदीलियां आई हैं पर जो तर्ज जिंदगी किसी खास इलाके की पहचान मानी जाती है उसमें फिर भी इतनी तबदीलियां नहीं आई सभ्यता की शुरुआत से हिंदुस्तान के मन में एकता का एहसास दरूर रहा है लेकिन ये एकता उपर से लादी गई कोई चीज नहीं जहां सब एक तरह सोचें एक सा रहन सहन अपनाएं वो किसी और किस्म की एकता रही है जहां विभिन सिध्धानतों को एक सा आदर सम्मान मिलता रहा प्राचीन या मध्यकालीन युगों में एक आधुनिक राष्टर का खयाल था ही नहीं और सामंती, सांस्कृतिक या जातिबद बंधन ज्यागा मतलब रखते थे फिर भी मुझे लगता है कि तारीख के किसी भी दौर में एक हिंदुस्तानी भारत की किसी भी हिस्से में जाकर एक अपना पन जरूर महसूस करता होगा जबकि विदेश में वो अपने आपको अजनबी समझता होगा कि झान जरूर में भाई भी हिस्से इतार बंधन जरूर में जरूर लगता है झाल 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 इस तरह हिंदुस्तान के लंबे इतिहास के मनजर मेरे सामने से गुजरने लगे हार जीत उतार चड़ाव लिये हुए कितनी अनोखी है ये परमपरा जो तारीख के पांच हजार साल से गुजर कर चली आ रही है हमलों और उथल पुथल के बावजूद ये परमपरा काइम रही और उसने अवाम में फैल कर उन्हें प्रभावित किया और फिर इतिहास का कारवा दुख भरे वर्तमान पर आकर रुक गया कहीं दूर से नारों का शोर एक गरच की तरह मुझत पहुचा शुरू में पहचान नहीं पाया फिर एक जानी पहचानी सी पुकार लगी जो मेरे दिल से जवाब मांग रही थी जेल के बाहर न जाने कौन हमारे इंकलाबी नारे दोहरा रहा था शहर के मर्द औरतें या गाउं से आये किसान जो भी थे उन्हें सुनकर हम सब खुश हो गए और उनकी उस सलामी का दिल ही दिल जवाब ही दिया श्रण्यगरवात समवर सताग्रेव भूतस्य जात पतिले का आसित सदाधार पृतिविम्ध्या मुतेमां कस्मय देवा यह विशा विदेम वह था हिरण्यगरवस्रिष्टी से पहले विद्यमां वही तो सारे भूत जात का स्वामी महां जो है अस्दित्वमान धर्ती आसमान दारण कर ऐसे किस देवता की उपास ना करें हम हमिदेकर जिसके बलबरते जो मैं है अंबर पृत्वी हरी भरी सापित सिर स्वर्ग और सूरज भी स्थिर ऐसे किस देवता की उपास ना करें हम हमिदेकर कर्म में अपने अगनी दारण कर पैदा कर व्यापाथा जल इधर उदर नीचे उपर जगा जो देवों का एक मेव प्रान बन कर ऐसे किस देवता की उपास ना करें हम हमिदेकर